डुमरी विधानसभा उपचुनाव नामांकन का अंतिम दिन गहमा गहमी से भरा रहा। यहां इस सीट के लिए झामुमो की प्रत्याशी के तौर पर सूबे की मंत्री बेबी देवी ने तो आजसू के प्रत्याशी के तौर पर यशोदा देवी ने नाम नामांकन पर्चा दाखिल किया। दोनों प्रत्याशी पैदल ही डुमरी अनुमंडल कार्यालय पहुंची। यहां निर्वाची पदाधिकारी 33 डुमरी विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र सह अनुमंडल पदाधिकारी मो सहजाद परवेज के समक्ष पर्चा दाखिल किया। पर्चा दाखिल करने के दौरान इंडिया के नेता के साथ बेबी देवी अनुमंडल कार्यालय पहुंची। इस दौरान झामुमो विधायक सुदिव्य कुमार, मथुरा महतो, सरफराज अहमद, भाकपा माले विधायक विनोद सिंह, पूर्व विधायक राजकुमार यादव समेत कई नेता साथ में थे। दूसरी तरफ आजसू प्रत्याशी यशोदा देवी के साथ NDA के कई नेता मौजूद रहे। इस दौरान आजसू सुप्रीमो sudesh mahto, विधायक लंबोदर महतो, भाजपा नेता रविंद्र राय, विधायक रणधीर सिंह, नारायण दास, भाजपा नेता निर्भय शाहबादी, प्रदीप साहू, आजसू नेता संजय साव समेत कई नेता मौजूद थे। यहां बता दें कि 10 सितंबर से नामांकन की प्रक्रिया चल रही है। 16 सितंबर तक तीन प्रत्याशी ने नामांकन पर्चा दाखिल किया था, जबकि आठ लोगों ने नाम नामांकन प्रपत्र दाखिल किया। नामांकन दाखिल करने का आज आखिरी दिन है। इसके बाद 21 अगस्त को प्रत्याशी अपना नाम वापस ले सकेंगे। वहीं उपचुनाव के लिए 5 सितंबर को वोटिंग होगी, जबकि मतों की गिनती 8 सितंबर को होगी।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।